TV serial Radha Krishna की कहानी में आज रात के एपिसोड में आप देखेंगे कि श्री कृष्ण अच्युता बनकर शाम के सामने आ जाते हैं और जिस तरीके से वो राधा को बचाते हैं, वो वाकई में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप देखेंगे कि साम अपनी सारी शक्तियों को एकत्रित करके वो गुरुदेव के आश्रम की ओर छोड़ने ही वाला होगा, तभी वहाँ पर राधा आएँगी और कहेंगी कि ये शक्ति गुरुदेव के आश्रम की तरफ ना फेंके। तो साम कहता है, मेरे लिए अब इन्हें वापस लेना बहुत मुश्किल है और ना ही मैं इन्हें संभाल सकता हूँ, इसीलिए मुझे ये छोड़नी ही होंगी राधा, आप यहाँ से जाइए। लेकिन राधा कहती हैं कि नहीं साम, उनकी जगह तुम ये शक्तियाँ मेरे ऊपर छोड़ दो, फिर जो होगा कोई बात नहीं। साम ऐसा ही करता है और बवंडर आ जाता है। साम इस बवंडर को आता देख राधा को आघात करता है और कहता है कि आप भी अपनी जान बचाइए और यहाँ से भाग जाइए, और खुद भी वहाँ से चला जाता है। जैसे ही बवंडर राधा रानी के निकट आता है, राधा रानी उसमें खो जाती हैं और गिरने वाली होती हैं, तभी श्री कृष्ण आकर उन्हें थाम लेते हैं। उससे पहले आप देखेंगे कि साम जो पूरी शक्तियों को इकट्ठा करके अपना सारा मंतव्य पूरा करना चाह रहा था, श्री कृष्ण उसे सूर्यदेव की कामना से सूर्यदेव को नमन करके उनकी मदद से पूरे अंधकार को मिटा देते हैं और कहते हैं कि भले ही साम मेरा बेटा है, लेकिन जिस तरह मेरा बेटा होकर भी साम अंधकार ला सकता है, उसी तरह मैं पिता होने का पूरा कर्तव्य निभाऊंगा और पिता होने की वजह से मैं भोर लेकर आऊँगा। और ऐसे ही देखेंगे आप कि श्री कृष्ण राधा रानी को बचाएंगे और जैसे ही राधा श्री कृष्ण को देखेंगे वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगी और कहेंगी, कृष्ण तुम आ गए, मुझे पता था कि तुम ज़रूर आओगे। यहाँ पर श्री कृष्ण और राधा रानी एक दूसरे को देखेंगे क्योंकि बहुत वर्षों बाद इन दोनों की मुलाकात हुई है और राधा श्री कृष्ण से ये भी पूछेंगे कि कृष्ण तुम आखिर कैसे आ गए। तो श्री कृष्ण राधा रानी को जवाब देते हैं और बताते हैं कि जब ऋषि का ये माया जाल टूटा था, मैं तभी यहाँ आ गया था और मेरी राधा के प्राण अगर मुश्किल में होंगे तो कृष्ण को तो बचाने आना ही होगा। ये कहकर ये दोनों एक दूसरे के साथ बहुत ही अच्छे तरीके से देखते हैं और राधा कृष्ण को गले लगा लेती हैं। उसके बाद आप देखेंगे कि श्री कृष्ण कैसे शाम के बारे में बातचीत करते हुए राधा के साथ नजर आएंगे और राधा चिंता में पूछेंगे कि शाम कहाँ है कृष्ण। तो कृष्ण राधा को दिलासा देते हैं और कहते हैं तुम उसकी चिंता मत करो, वो बहुत शक्तिशाली है राधा, और अब मैं यहाँ आ गया हूँ और अब तुम्हारे साथ मैं आश्रम वापस जाऊँगा और शाम की शिक्षा पूर्ण हो जाने तक मैं यहाँ रुकूंगा और उसके बाद ही मैं यहाँ से जाऊँगा। कृष्ण की ये बात सुनकर राधा रानी बहुत ज़्यादा प्रसन्न हो जाती हैं और उनके गले लग जाती हैं। ये कहते कहते श्री कृष्ण ये भी कहते हैं राधा रानी को, लेकिन मैं तुम्हारे साथ इस रूप में नहीं रहूँगा। राधा बड़ी हैरानी से पूछती हैं, तो फिर तुम क्या करोगे कृष्ण? श्री कृष्ण राधा रानी की आंखें बंद करते हैं और अपनी चुटकी बजाते हैं।
जैसे ही चुटकी बजती है वहाँ पर सांब आ जाता है और वो आवाज़ लगा करके पूछता है कि आप कौन हैं। जैसे ही राधा रानी अपने नेत्र खोलती हैं वो देखती हैं कि सामने अच्युता खड़ी हैं, जो असल में श्री कृष्ण ही है। जैसे ही सांब अच्युता को देखता है वो राधा से सवाल जवाब करता है और पूछता है कि आखिर ये हैं कौन, और सब वहाँ पर आ जाते हैं ऋषिगण के साथ और वहाँ पर अच्युता के बारे में राधा से पूछने लगते हैं। सभी के सवालों का जवाब देने के लिए राधा उन्हें अपना दोस्त बताती हैं और कहती हैं कि सब लोग इनके बारे में जानना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि ये सारा बवंडर अच्युता जी ने ही रोका है और ये बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली हैं, बहुत ही होशियार भी हैं। यहाँ पर राधा से अच्युता जी कहती हैं, बस बस करो, मेरी ज़्यादा तारीफ़ मत करो, चलो अब मुझे भोजन करवाओ, मुझे बहुत भूख लगी है। तभी सबको ले जाकर के आश्रम में राधा रानी भोजन का प्रबंध करेंगी। वहाँ पर श्री कृष्ण अच्युता बनकर ढेर सारा खाना खाएंगे, जिसे देखकर संभ बहुत ज़्यादा चकित होगा कि आखिर एक रुद्र महिला इतना सारा भोजन कैसे खा सकती है। और श्री कृष्ण भी राधा के हाथ का बना भोजन इस तरीके से ग्रहण करेंगे कि मानो सदियों से वो भूखे हो। राधा को तो पता है कि अच्युता के रूप में श्री कृष्ण हैं जो उनके हाथ का बना भोजन ग्रहण कर रहे हैं। तो दूसरी तरफ आप देखेंगे एक एक करके अच्युता जी सबको सेवा में लगा देती हैं और कुछ बालकों से अपने चरण दबवाती हैं और सांब को हवा करने के लिए पंखा दे देती हैं और कहती हैं कि ठीक से पंखा करो क्योंकि मैं तुम्हें कभी भी दंडित कर सकती हूँ। यहाँ पर आश्रम के गुरुजी आएंगे अच्युता जी के पास और कहेंगे कि आपने हमारी राधा और बच्चों का बचा करके जीवन बहुत ही बड़ा एहसान किया है, हम पे उपकार किया है। इसके बदले में अगर आप कुछ भी चाहती हैं तो आप निश्चिंत होकर के कह सकती हैं। तो अच्युता जी गुरुदेव के सामने एक बात रखती हैं और कहती हैं कि मैंने सुना है आपके आश्रम में शिक्षक की ज़रूरत है और मैं एक अध्यापक के रूप में यहाँ रहना चाहती हूँ ताकि मैं बच्चों को शास्त्रों का ज्ञान दिखा सकूँ और सिखा सकूँ। ये कहकर गुरुदेव बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं और कहते हैं कि देख लीजिए, अगर आप यहाँ रह सकती हैं तो हमें कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन आपसे पहले जितने भी गुरुदेव थे और जितनी भी अध्यापिकाएं थीं उन सबको संभ ने अपनी धूर्तता से भगा दिया है। अगर आप रह सकती हैं तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सांब की ओर देखते हुए अच्युता जी कहती हैं कि ठीक है, मैं चार दिन यहाँ रुकती हूँ और बच्चों को पाठ पढ़ाऊंगी, उसके बाद पता चल ही जाएगा कि कौन रहता है यहाँ और कौन चला जाता है। जैसे ही ये बात खत्म होती है गुरुदेव वहाँ से प्रस्थान करने लगते हैं और पीछे पीछे संभ जाकर के उनसे कहता है, आप मुझे मेरी माता के पास जाने देंगे या नहीं? मैंने आपका दिया हुआ ये पूरा वचन पूरा किया है और आपका गुरूर, आपका वो पाषाण भी मैंने अपनी शक्तियों से खंडित कर दिया है।
और आप अब अपने वादे से मुकर नहीं सकते। लेकिन गुरुदेव यहाँ पर शंभ को समझाते हैं कि अभी तुम्हारी परीक्षा, अभी तुम्हारा प्रशिक्षण पूरा नहीं हुआ है तो तुम कैसे जाओगे। यहाँ पर गुरुदेव के ऊपर गुस्सा करने लगता है शंभ और पीछे से तभी वहाँ पर अच्युता जी आती हैं और कहती हैं कि तुम किससे झूठी बातें कर रहे हो, तुमने कोई पाषाण नहीं न खंडित किया है। जैसे ही शंभ देखता है पाषाण के शिला को, वैसे ही वो काफ़ी ज़्यादा हैरान रह जाता है और कहता है कि ये झूठ है, मैंने इसे अपनी शक्तियों से खंडित किया था और गुरुदेव की हार हुई है, लेकिन यहाँ पर ये पाषाण साबित कैसे हो सकता है। ये सब कुछ देखकर गुरुदेव शंभ को समझाते और कहता है कि देखो शंभ, तुम्हें अपनी परीक्षा और प्रशिक्षण पूरा करने तक यहीं रुकना होगा, इसके अलावा तुम्हारे पास कोई और चारा नहीं है और अपना परीक्षा पूरा करने के बाद ही तुम यहाँ से जा सकते हो। ये बात सुनकर शंभ को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और कहता है कि आप दोनों जो कह रहे हैं मुझे मानना नहीं है, मुझे बस अपनी माता के पास जाना है और मैं जाकर रहूँगा, मुझे यहाँ से जाने से कोई नहीं रोक सकता। जैसे ही शंभ वहाँ से जाने लगता है, अच्युता जी उसे पीछे से आवाज़ देती हैं और कहती हैं, ए धूर्त बालक, मैं क्या कह रही हूँ, तू रुक यहाँ पर। मैंने कहा ना कि जब तक तेरी पूरी प्रशिक्षण कम पूरा नहीं हो जाता तू यहाँ से नहीं जा सकता। और मैं भी देखती हूँ तू कितना उद्दंड है और मेरे सामने तेरी उद्दंडता बिल्कुल भी नहीं चलेगी। ये बात सुनकर निकट आता है शंभ और अच्युता जी को चैलेंज करता है और कहता है कि ठीक है, अब तो मेरा भी यहाँ से जाने का मन नहीं है, अब तो मैं भी आपको देखता हूँ कि आप हैं कौन और आपको अपने बारे में अच्छे से जानने के लिए भी बता दूंगा कि आखिर मैं कौन हूँ और आपको इसका मैं पूरा पूरा मौका दूंगा। यहाँ पर श्री कृष्ण शंभ से बात करने के बाद जाएंगे सीधा राधा रानी के पास, जो खीर बना रही होंगी किचन में बैठकर। जैसे ही श्री कृष्ण राधा रानी के पास पहुंचेंगे वो कहेंगे कि बताओ राधा, आज कौन सा स्वादिष्ट व्यंजन बना रही हो। राधा कहती हैं कि अगर तुम्हें सुगंध आ ही रही है तो तुम समझ ही गए होगे। कृष्ण कहते हैं फिर भी मैं तुम्हारे मुख से सुनना चाहता हूँ उस व्यंजन का नाम जो तुम्हारे मुंह से सुनने के बाद और भी ज़्यादा मीठा लगेगा। यहाँ पर राधा रानी श्री कृष्ण को कहती हैं कि बस बहुत ही सुंदर महक आ रही है ना, तो बस मैं तुमको खिलाकर ही बताऊंगी और तुम तभी जान जाओगे कि आखिर मैं क्या बना रही हूँ। यहाँ पर श्री कृष्ण और राधा रानी शंभ से जुड़ी कुछ खास बातें करेंगे, जिसमें राधा रानी शंभ को श्री कृष्ण का एकदम प्रतिबिंब बताती हुई नजर आएंगी। बाद में आप देखेंगे कि खीर बन जाने के बाद श्री कृष्ण और राधा रानी एक दूसरे के साथ मिल बांट कर खीर खाएंगे और बहुत ही ज़्यादा प्रसन्नता भरे कुछ क्षण व्यतीत करेंगे। इसके बाद होने वाला है शो में कुछ बड़ा ही इंटरेस्टिंग, जिसकी अपडेट हम आपको देंगे अपनी अगली रिपोर्ट में।